हलो डियर स्टुडेंट्स वेलकम माई यूट्यूब चैनल इसके ल क्लासेस पे आज हम पढ़ा रहे हैं क्लास 6 की NCRT पैटर्न बुक महार्शी विद्यामंदिर की बुक है एक्साइज 1.2 में 1,2,3,4,5,6 कोशन हम आपको पढ़ा चुके हैं अगर आपने अभी तक वीडियो प्रीविश वीडियो नहीं देखे हो तो प्ले लिस्ट पे जाकर जरूर देख लीजिए चलिए स्टार्ट करते हैं कोशन नमबर 7 दा कॉशन आपसे यह कह रहे हैं कि हम 20 फ्लेट की कॉश्ट आपको दे रहे हैं कि वो 10,25,500 रुपीज है यहीं 20 फ्लेट की कॉश्ट हमें इतनी आपको दी गई हैं तो कॉशन आपसे यह पूश रहे हैं कि 12 फ्लेट की कॉश्ट क्या होगी 12 फ्लेट कॉश्ट इक्वल टू इस आपको 12 फ्लेट की कॉश्ट पतानी है देखिए इस question में सबसे पहले क्या करना होगी, 20 flat की value दी गई है, आपको इसमें 1 flat की cost निकालनी होगी, 1 flat cost equal to, तो आपके 20, इसमें आपको divide creation कर दे रहा होगा, 10, 25, 500 में, तो 1 flat की cost आपकी निकाल आएगी, find out हो जाएगी, तो देखिए 20 और 10 नहीं होगा, तो आपके 3 digit ले लेंगे, 25 जा 100, 2 25, 21 जा 20, 55, 22 जा 40, 51 and 0, 27 जा 140, 0, 541 and 0 ले लेंगे, carry, और 25 जा 100, तो 1 flat की cost आगई, 1 flat cost equal to, 5, 1, 2, 7, 5 रूपीज, I hope आपको 1 flat cost निकालनी समझ में आगई होगी, 20 flat की value दी गई थी, उसमें से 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 पहले आप 1 flat की value निकाल लीजी, जिसे 20 से divination कर देंगे, तो हमारी 1 flat की value आजाएगी, अब हमसे जो question पूछें कि total flat की value बताईएगे, तो total flat की cost आप निकाल लीजी, तो 1 flat की जब value दी जाए, और कई सारी values यानि कई numbers की value आप से पूछी जाए, तो आपको multiply कर देना है, 5 1 2 7 5, multiply, तो तो आपको लीजी, 2 5 0 10 0, carry 1 2 7 14, 155 carry 1 2 2 4 1 5, 2 2 1 2 2 2 2 5, multiple 155, 177, 122, 111 155, and then addition. तो यह आपकर question आपको समझ में आ गया होगा, कि 12 flat की value क्या है, 12 flat cost equal to 615330, जिसे हम लोग कहेंगे, 6,15,300 rupees, I hope question number 7 आपको समझ में आ गया होगा, class 6 का question है, और important भी है, important question है, उसमें examinations में आपको देखने के लिए मिलेंगे, एक बार प्रिसेचा रिमेंट करवा देते हैं, 12 flat की value दी गई थी, 12 flat की value आपसे पूछी गई है, तो उसमें सर्षाच से पहले 1 flat की value निकालेंगे, इसके लिए मिलेंगे, तो 1 flat की cost आपको मिल जा जाएगी, उसके बाट 12 flat की cost पूछी गई तो 12 से multiply कर देंगे, that is answers, I hope आपको question समझ में आ गया हूँगे, वीडियो को लाइक ना कीओं तो लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हैं, subscribe नहीं कीओ, subscribe जरूर कर लीजिए, bell icon जरूर प्रस कर लीजिए, इससे notification आपका next video को मिलते thanks for watching this video